मिनी टॉयज प्रताप नाम के खिलौने बेचने वाला हुआ करता था। एक मिनी वैन में खिलौने सारे डाल के, हाँ खिलौने भाई खिलौने, टेडी बियर खिलौने कहते हुए चिल्लाता था, लेकिन कोई भी उसके पास खिलौने खरीदने नहीं आते थे। ट्रैफिक सिग्नल के पास रेड लाइट जब गिरते ही, सर खिलौने सर, अच्छे अच्छे खिलौने सर, प्लीज लीजिए ना सर, कह के चिल्लाने पर भी कोई खरीदता नहीं था। वैसे प्रताप उसके मिनी वैन के ऊपर तरह तरह के जगह पे जाके बेचने की कोशिश करता था, लेकिन ज्यादा कोई उसके पास खरीदने नहीं आते थे। एक बार अचानक एयरपोर्ट के बाहर मिनी वैन के ऊपर खिलौना बेचना शुरू किया। एयरपोर्ट से आते पैसेंजर्स उन खिलौनों को देखकर वाह very nice teddy bears and toys कह के खरीदते थे। एक बार एक व्यक्ति आके, भाई एक छोटा टेडी बियर है तो देना भाई, बिल्कुल अमेरिका से आए जैसा लगना चाहिए, कहा। तो प्रताप, ये खिलौना देखिए सर, ठीक अमेरिका से लाए जैसा दिखेगा, ये अगर आप खरीदेंगे तो कोई भी यकीन कर लेगा साहब। वैसे आप करते क्या है सर? तो वो आदमी, मैं एयरपोर्ट में क्लीनिंग वगैरह करता हूँ, कह के फोन निकाल के, हेलो डार्लिंग, मैं अब भी अमेरिका से निकल रहा हूँ, बच्चों के लिए कुछ खिलौने वगैरह चाहिए क्या? तो अमेरिका से एक टेडी बियर लेके आ रहा हूं, ठीक है तैयार रहना, कहा। वो बातें सुन के प्रताप शौक हुआ। और एक बार और एक आदमी, हाँ बेबी अभी दुबई से इंडिया आया हूं, दुबई से तुम्हारे लिए डेढ़ टेडी बियर लेकर आया हूं, कह के प्रताप से, एक अच्छा टेडी बियर दे, बिल्कुल फॉरेन कंट्री से लाए जैसा दिखना चाहिए, वैसे अगर कोई है तो मैं खरीदूंगा, कहा। तो प्रताप वैसे एक टेडी बियर को उन्हें दिया। वो आदमी टेडी बियर को लेके, क्या है भाई वैसे क्यों देख रहा है, क्या करेंगे, हालात वैसे हो गए हैं, बाजू की गली में खरीद के लेके आए बोले तो इज्जत नहीं मिलेगी, वही अमेरिका या दुबई से लेकर आए बोलेंगे क्रेज कैसा है देखा ना। प्रताप वो बातें सुन के, ये सच ही कह रहा है ना, अमेरिका से या दुबई से लाए बोलने से कोई भी खरीद लेगा, सोच के वो उस आदमी से, सर मैं कुछ नहीं सोच रहा हूं, क्योंकि पिछले छह महीने से जापान से इसे मैं इंपोर्ट कर रहा हूं ना। बाप रे, ये तो मुझसे भी बढ़कर खिलाड़ी लगता है, कहा। तब से प्रताप उन खिलौनों को, हाँ toys sir toys, American toys, Mexican toys, Arabian toys, imported toys कह के चिल्लाना शुरू किया। खरीदने के लिए आने वाले सभी, क्या अमेरिकन टॉयज, क्या मैक्सिकन टॉयज, अरेबियन टॉयज कह के खरीदने लगे। वैसे प्रताप जगह जगह जाके फॉरेन टॉयज कहते ही लोग खिलौने खरीदने लगे।
वो एक गवर्नमेंट स्कूल है। वो स्कूल के आगे एक ट्रैफिक सिग्नल हुआ करता था। सिग्नल जब भी रेड होता था तो कार वाले, स्कूटर वाले, साइकिल वाले पम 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 इस तरह हॉर्न बजाते रहते थे। उस हॉर्न की आवाज़ से हमारे स्कूल में हमेशा डिस्टरबेंस होता था। टीचर्स बच्चों को ठीक से पढ़ा भी नहीं पाते थे। एक बार स्कूल प्रिंसिपल क्लासरूम में आकर
डियर स्टूडेंट्स, हमेशा की तरह इस साल भी हमें स्कूल लीडर को सेलेक्ट करना होगा। इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स उनके नाम दे सकते हैं।
यूं कहकर चले गए। क्लासरूम में सब मेरे नाम के साथ साथ एक और लड़की शालिनी को नॉमिनेट किए। शालिनी तब खड़े होकर, डियर फ्रेंड्स, अगर मैं स्कूल लीडर बन गई तो प्रिंसिपल से बात करके मैं स्कूल बसेस की संख्या बढ़ाने कहूंगी। गांव से आने वाले बच्चों के लिए स्कूल बसेस का इंतजाम करवाऊंगी। स्कूल पॉपुलेशन तो बढ़ ही रही है, लेकिन नंबर ऑफ वॉशरूम्स नहीं बढ़ रहे हैं, सो बेटर सैनिटेशन नीड्स भी ध्यान में रखूंगी, यूं कहने लगी। सब तालियां मारे। अब जब मेरा टर्न आया तो क्या बोलूं समझ नहीं आया, क्योंकि शालिनी ने स्कूल के सारे समस्या के बारे में बात कर चुकी थी। मैं खड़े होकर जब बात कर रहा था तो पीप पीप पुप पुप यूं हॉर्न की आवाज़ आने लगी। इसलिए तुरंत मैंने, डियर स्टूडेंट्स, मैं जीतूंगा या नहीं पता नहीं, बट हमारे स्कूल का मोस्ट डिस्टर्बिंग प्रॉब्लम हॉन्किंग। हमारे स्कूल के पास ही से ट्रैफिक सिग्नल से आने वाली हॉर्न की आवाज़ें मैं सॉल्व करूंगा, बोला। वहीं पर खड़े क्लास टीचर, व्हाट, तू सॉल्व करेगा? But how? School principal, traffic police वाले कोई इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाए तो तुम कैसे सॉल्व करोगे, पूछे। मैं, मैडम बिलीव मी, मैं कर सकता हूँ, कहा। क्लासरूम में स्टूडेंट्स, टीचर्स किसी ने मुझ पर विश्वास नहीं किया। अगले दिन स्कूल प्रिंसिपल मुझे बुलाकर
देखो बेटा, स्कूल लीडर बनने के लिए जो नामुमकिन एजेंडा हो या प्रोमिसेस हो वो नहीं करनी चाहिए। डू यू अंडरस्टैंड?
कहे। तब मैं, सर बिलीव मी, मैं सच में सॉल्व कर सकता हूँ, मैं उस पर वर्कआउट भी कर रहा हूँ, प्रिंसिपल
ठीक है फिर, अगर तुमने उस स्कूल प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया तो मेरे तरफ से और सारे टीचर्स की तरफ से तुम्हें ही वोट देंगे, ठीक है ना?
कहे। उस शाम मैं पुलिस स्टेशन जाकर वहाँ एसआई से, सर हमारे स्कूल के पास उस ट्रैफिक सिग्नल के बारे में बात करने आया हूँ, वो बहुत डिस्टर्बिंग है सर, बोला। एसआई
हम्म या उसके लिए हमारे डिपार्टमेंट वाले बहुत प्रयत्न कर लिए, ट्रैफिक को डाइवर्ट किए, नो हॉर्न जोन भी लगाए और बहुत सारे तरीकों से ट्राई किए, बट नो यूज।
बोले। मैं, सर आप सपोर्ट कीजिए, हम मिलकर अपने स्कूल प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, कहकर चला गया। अगले दिन फर्स्ट पीरियड मैथ्स, अटेंडेंस होने के बाद मैथ्स टीचर
और दो बच्चे नहीं आए, वो आए तब तक मैं क्लास स्टार्ट नहीं करूंगा।
बोले।
कुछ देर बाद वे दोनों आए। मैथ्स टीचर
डियर स्टूडेंट्स, अब से मुझे पूरा अटेंडेंस मिले तब तक मैं क्लास शुरू नहीं करूंगा। आप में कोई भी लेट ना आए तब तक मैं क्लास नहीं लूंगा।
बोले। अगले दिन सब जल्दी आ गए। मैथ्स टीचर तब
वेरी गुड, फुल अटेंडेंस है।
यूं कहकर क्लास स्टार्ट किए। मुझे तुरंत एक आइडिया आया। उस शाम ट्रैफिक पुलिस के पास जाकर, sir I have an idea, signal waiting period sixty seconds है ना, अब से अगर कोई हॉर्न बजाए तो उस साउंड से टेन सेकेंड्स बढ़े वैसे कुछ करना होगा सर, कहा। एसआई
बात तो सही है, लेकिन उससे प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी? हॉर्न और बजाने लगेंगे, लोग भी चिढ़ जाएंगे।
बोले। मैं, हाँ सच है सर, शुरू शुरू में लोग चिढ़कर हॉर्न और बजाने लगेंगे, लेकिन फिर उससे कोई फ़ायदा नहीं है और उल्टा टाइम वेस्ट हो रहा है। ये एक एक को धीरे से समझ आएगा सर, बिलीव मी। हमारे स्कूल में मैथ्स टीचर अगर एक भी देर से आए तो क्लास शुरू नहीं करते थे। तब लेट आने वाले हमारी वजह से सबको तकलीफ हो रही है सोचकर जल्दी आने लगे। सेम आइडिया यहाँ पर लगा सकते हैं सर। मेरे हॉर्न बजाने से टेन सेकेंड्स और बढ़ जाएगा और बाकी लोगों को फिजूल में लेट होगा, ये सोचकर एक एक में बदलाव आएगा सर, कहा। अगले दिन ट्रैफिक पुलिस वाले ट्रैफिक सिग्नल के पास एसआई
देखिए, ये सिग्नल के पास साउंड पोल्यूशन मेजरमेंट करने वाला एक यंत्र लगाया गया है। अगर ये 60 डेसिबल से ज़्यादा बढ़ा तो आपका सिग्नल टाइम भी बढ़ जाएगा। So please do not horn. आपके कार से आए साउंड के वजह से, बाइक से आए साउंड की वजह से 20 डेसिबल्स बढ़ने लगेंगे।
यूं अनाउंस किया। बस जैसे एक्सपेक्ट किया, सब चिढ़कर पम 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 हॉर्न बजाने लगे। एक बाइक वाला
ये है, ये क्या रूल्स है? बेकार के रूल्स।
यूं लगातार हॉर्न बजाते गया। उसकी वजह से सिग्नल टाइम 60 सेकेंड से 70 सेकेंड्स बढ़ गया। बस सब उस पर चिल्लाने लगे। इस तरह अगले दिन से साउंड हॉर्न कम होते गया। तीसरे दिन तो किसी ने हॉर्न ही नहीं बजाया। पुलिस एसआई
वेरी गुड, तुम्हारे स्कूल का प्रॉब्लम तुमने सॉल्व किया, कंग्रेचुलेशंस।
बोले। School principal
Wonderful my boy, wonderful.
कहे।
इलेक्शंस हुए, फिर मुझे लीडर बनाया गया। By the way, my name is Abdul Kalam.